है। साथियों, किसी भी विचार की विवेचना भी जरूरी होती है और आलोचना भी जरूरी होती है। और फाइव ट्रिलियन डॉलर के संबंध में देश में उत्साह भरना ये भी तो जिम्मेवारी है, वरना यही रोते रहेंगे, ये नहीं हो सकता, ये मुश्किल है, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, ऐसा सोचा जाता है क्या? कोई कभी ऐसा नहीं हो सकता है। आप याद करिए, गंभीर से गंभीर बीमारी की स्थिति में भी डॉक्टर को पता है पेशेंट का क्या होगा, लेकिन डॉक्टर हमेशा मरीज को उत्साह बढ़ाता है। आप चिंता मत कीजिए, बस अभी ठीक हो जाएगा, बस दो दिन का मामला है। क्योंकि अगर पेशेंट उत्साह से भरा हो जाएगा तो बीमारी को भी परास्त कर करके निकल सकता है। लेकिन आपने देखा होगा कुछ लोग पेशेंट के मिलने जाते हैं और क्या करते हैं, अच्छा हार्ट अटैक हो गया, अरे वो देखिए ना, वो हमारे मोहन चाचा के बेटे को चालीस साल की उम्र, बोलो चला गया। उधर गए थे, उनका एकदम जवान बेटा, अभी तो शादी तय हुई थी, चला गया। अब आप उसकी खबर पूछने गए कि उसकी बर्बादी करने गए? ये पेशेवर निराशावादी मानसिकता है जी। उनको भी लगता नहीं कि वो गलत कर रहे हैं, उनको ऐसा लगता नहीं, वो पेशेंट के साथ बात कर रहे हैं, तुम अच्छे हो जाओगे नहीं कह रहे, उसको कह रहे यार वो भी तो गया था। साथियों, सकारात्मक माहौल मरीज में भी नई ऊर्जा भर देता है। साथियों, देश को ऐसे नकारात्मक लोगों से सतर्क रहने की जरूरत है। हाँ, हमें ये चर्चा व्यापक रूप से करनी चाहिए, ये चर्चा होनी चाहिए कि भाई मोदी जो कह रहे हैं वो दिशा सही है या नहीं है, जो स्टेप्स बता रहे हैं, जो संसाधनों की बात करते हैं, जो प्रक्रिया की बात करते हैं, वो ठीक है कि नहीं है, वो सब चर्चा होनी चाहिए। और चर्चा करते हुए इसमें नए सुझाव भी देने चाहिए। लेकिन फाइव ट्रिलियन का लक्ष्य नहीं होना चाहिए, यार कुछ हो ही नहीं सकता है। मैं समझता हूं ऐसा करने के बजाय कैसे किया जा सकता है, कौन से कदम उठाने चाहिए, पांच क्यों छह पर कैसे चल पड़े, ये मिजाज पैदा करने की जरूरत होती है।
और इसे लेकर देश के विद्वज्जनों, आलोचकों, विवेचकों, अर्थशास्त्रियों की राय हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, उनका स्वागत है। और मैं तो इन चीजों को इसलिए महत्व देता हूं, मैं एक बहुत पुरानी एक सत्य घटना आपको सुनाता हूं। मैं बहुत सुबह जल्दी उठने वालों में से रहा हूं, हमेशा बहुत अर्ली राइजर रहा हूं। तो एक बार मैं सुबह स्कूटर पर जा रहा था, मुझे एक स्थान से दूसरे स्थान जाना था, अंधेरा भी था। तो अहमदाबाद में एक गरीब कोई व्यक्ति खड़े थे, उसने हाथ ऊपर किया, मैं खड़ा रह गया। अकेले थे, ट्रैफिक भी नहीं था, अभी तो सुबह सुबह था, बहुत जल्दी था। तो मुझे पूछने लगे कि भाई साहब, मैं साबरमती जा रहा हूं, मैं इस तरफ जा रहा हूं, मैं ठीक जा रहा हूं ना? तो मैंने कहा अरे भाई ये तो बहुत दूर है, तुम पैदल जा रहे हो तो दो तीन घंटे तो ऐसे ही लग जाएंगे तुम्हारे, तुम थोड़ा इंतजार करो, थोड़ी देर में बस शुरू हो जाएगी, सिटी बस, उसमें बैठ करके चले जाना। तो उसने कहा साहब पांच घंटे लगे, छह घंटे लगे, लेकिन मुझे ये तो बताओ मेरी दिशा सही है ना? मैंने कहा भाई लेकिन देर होगी। उसने दोबारा मुझे, एक आदिवासी, अनपढ़ आदिवासी ने मुझे उस दिन पाठ पढ़ा दिया। उसने कहा साहब ये बताओ ना मेरी दिशा सही है ना? मैंने कहा भाई तुम्हारा रास्ता दिशा तो सही है, यही रास्ते जाओगे तुम साबरमती पहुंचोगे। साथियों, हमारी दिशा सही है। मेरा 130 करोड़ देशवासियों पर विश्वास भी बड़ा गजब है जी। साथियों, जनता की ताकत असंभव को संभव बना सकती है। याद करिए, एक समय था जब देश अनाज के संकट से जूझता था, विदेश से खाने के लिए, पेट भरने के लिए अनाज लाना पड़ता था। देशवासी विदेश से अनाज कब आएगा उसका इंतजार करते थे, कतार में खड़े रहते थे, वो दिन थे। लेकिन उसी दौर में इसी धरती की संतान लालबहादुर शास्त्री ने जय जवान जय किसान का आह्वान किया तो पूरे देश के किसानों ने अन्न के भंडार भर दिए।
अगर हम हमारी उस यात्रा को उसी रूप में देखते तो शायद आज भी उस आंकड़ों पर लिखने वाले पेशेवर निराशावादी कभी नहीं निकालते कि हाँ, ये देश आत्मनिर्भर हो सकता है। अगर नकारात्मक और निराशावादियों की चली होती तो हम आज भी अनाज को बाहर से ही मंगा रहे होते। साथियों, 2000 के चुनाव में एक बड़ा मुद्दा था देश में दाल की स्थिति का। दाल के दाम अखबार में छाए रहते थे, पल्सिस का। और अब 2014 में विजयी होने के बाद मैंने देश के किसानों को प्रार्थना की थी और मैं हैरान हूं जी, मेरे देश के किसानों ने दाल के भंडार भर दिए, रिकॉर्ड उत्पादन कर दिया। अब मेरे मन में एक और विचार चल रहा है और जब मैं काशी पवित्र धरती पर आया हूं, मां गंगा के तट पर खड़ा हूं, तो मैं जरूर आज किसानों से ये बात कह रहा हूं, हम जो खाद्य तेल, खाना बनाने में जो तेल का इस्तेमाल होता है, आज उसको लेकर भी यही बात है। आखिर क्यों हमारा देश खाने वाला तेल बाहर से क्यों लाए? मैं जानता हूं अगर देश का किसान ठान ले अपनी जमीन के दसवें हिस्से को भी तिलहन के लिए समर्पित कर दें तो तेल आयात में बहुत बड़ा फर्क आ जाएगा जी। भाइयों और बहनों, देश बड़े संकल्प और बड़े लक्ष्यों की प्राप्ति से ही आगे बढ़ता है। इच्छा शक्ति चाहिए कि जो ठान लिया वो ठान लिया, फिर उस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए खुद को समर्पित कर देना होता है। सोचिए, अंग्रेज भी एक समय कहते थे, जब देश आजाद होने की दिन की चर्चा चल रही थी, तो वो यही सोच करके, सपने देख करके गए थे, बड़े खुश थे कि जैसे ही हम जाएंगे ये देश टुकड़ों टुकड़ों में बिखर जाएगा, राजे रजवाड़े सब मैदान में आ जाएंगे, ये देश बचेगा ही नहीं, यही सोच करके गए थे। लेकिन एक सरदार वल्लभ भाई पटेल ने ठान लिया कि देश की रियासतों को साथ लाना है, एक भारत श्रेष्ठ भारत बनाना है, तो इस संकल्प को पूरा कर कर ही रुके थे। मैंने अपनी आंखों से देखा है, 2001 में कच्छ के अंदर जब भयंकर भूकंप आया था, इस शताब्दी, पिछली शताब्दी का सबसे बड़ा भूकंप था, लोग कहते थे बस खत्म, अब ये खड़ा नहीं हो सकता है। आज वो खड़ा ही हुआ ऐसा नहीं, वो दौड़ रहा है और हिंदुस्तान के सबसे तेज गति से दौड़ने वाले जिलों में उसने अपना नाम दर्ज करा दिया। लोगों ने करके दिखाया। पांच छह साल पहले जब उत्तराखंड में तबाही आई थी तो क्या स्थिति थी, कहा जाता था कि केदारनाथ में अब यात्री नहीं आ पाएंगे, लेकिन अब देखिए पहले से कहीं ज्यादा यात्री अब केदार के दर्शन के लिए जा रहे हैं। साथियों, इस देश की ताकत को हम कम आंकना गलत है। देश ने बासठ की लड़ाई और पैंसठ की लड़ाई में हमारा देश का नागरिक जितना खुद को प्यार करता है उतना ही गोल्ड को प्यार करता है, सोने को प्यार करता है। सोना तो घर में होना ही चाहिए, ये हमारी सोच है। लेकिन जब बासठ की लड़ाई हुई, पैंसठ की लड़ाई हुई, इसी देशवासियों ने अपने गहने, अपना सोना मां भारती के चरणों में डाल दिया था। दोस्तों, पिछले पांच साल में भी जन भागीदारी की ताकत देश ने देखी है। चाहे स्वच्छ भारत अभियान हो, गैस सब्सिडी छोड़ने की बात हो, या फिर सीनियर सिटीजन द्वारा रेलवे में कंसेशन का त्याग, ये जन भागीदारी के उदाहरण है। ऐसे ही देश बनता है, ऐसे ही देश बन रहा है। साथियों, चाहे एक हजार दिन में देश के हर गांव तक बिजली पहुंचाने का संकल्प हो, सौभाग्य योजना के तहत बिजली कनेक्शन देना हो, स्वच्छ भारत मिशन के तहत शौचालय का निर्माण हो, जनधन योजना के तहत गरीबों के बैंक अकाउंट खोलना हो, हमारी सरकार की पहचान संकल्प से सिद्धि की रही है। पिछले पांच वर्षों में डेढ़ करोड़ से ज्यादा गरीबों को हमारी सरकार ने पक्के घर दिए हैं। अगर पहले की सरकारों वाली है और उस समय वाली रफ्तार होती रहती तो शायद एक दो पीढ़ी और इंतजार करने के बाद भी घर मिलता कि नहीं मिलता, वो काम हमने पांच छह साल, पांच साल के भीतर भीतर किया है। लेकिन हमने दिखाया कि तेज गति से काम कैसे किया जाता है। अब सरकार 2022 तक जब आजादी के 75 साल मनाएंगे, हर गरीब को घर देने की दिशा में आगे बढ़ रही है। उसी प्रकार से रसोई गैस, जितने गैस कनेक्शन 2014 से पहले 60-70 सालों में देश में दिए गए थे, उससे ज्यादा गैस कनेक्शन हमने सिर्फ पांच साल में देकर के दिखा दिया है। जब संकल्प लेकर उसके लिए पूरी ईमानदारी से प्रयास किया जाता है तो संकल्प सिद्ध भी होते हैं। कुछ साल पहले क्या किसी व्यक्ति ने सोचा था कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की रैंकिंग में भारत का जो 142वां स्थान था वो 77वां हो जाएगा? इसी तरह फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को लेकर भी हमने लक्ष्यों को प्राप्त करके दिखाया। साथियों, आपने सुना होगा, और ये श्लोक तो शायद काशी वालियों को सिखाने की जरूरत नहीं है।
हम स्कूलों में पढ़ते थे तब भी हमको सिखाया जाता था, उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथ है, न ही सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशन्ति मुखे मृगाः। यानी उद्यम से ही कार्य पूर्ण होते हैं, केवल इच्छा करने से नहीं। सोते हुए शेर के मुख में मृग स्वयं प्रवेश नहीं करते हैं। इस देश के कोटि-कोटि लोगों की इच्छा शक्ति ही देश को आगे ले जाएगी, उसे 5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी का लक्ष्य प्राप्त करने में मदद करेगी। और ये भी याद रखिए, भारतीय अर्थव्यवस्था का, और ये, ये, ये आंकड़ा सुनकर के आपको जरूर लगेगा कि हां 5 ट्रिलियन हो सकता है। भारतीय अर्थव्यवस्था को 1 ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था बनाने में आजादी के बाद लगभग 55-60 साल लगे। 1 ट्रिलियन पहुंचते पहुंचते 55-60 साल बीत गए और हमने 2014 से 19, 5 साल के अंदर 1 ट्रिलियन डॉलर नया जोड़ दिया दोस्तों। यानी एक तरफ 1 ट्रिलियन में 55-60 साल और दूसरी तरफ 1 ट्रिलियन 5 साल के अंदर। ये अपने आप में इस बात का सबूत है कि ये लक्ष्य लेकर के अगर सवा सौ करोड़ देशवासी चल पड़े, हर परिवार तय करे कि मुझे मेरी आमदनी बढ़ानी है, हर तहसील हर जिला तय करे कि हमें हमारे जिले की तहसील की अर्थव्यवस्था को बढ़ाना है, कौन कहता है देश आगे बढ़ नहीं सकता है। और इसी विश्वास के साथ लक्ष्य ऐसा रखा है कि जो मेहनत के बिना पा, हम पा नहीं सकते जी। मेहनत करनी पड़ेगी, देशवासियों को कुछ न कुछ देना पड़ेगा, चलना पड़ेगा, लेकिन उसके फल पीढ़ियों तक देशवासियों को मिलते रहेंगे। इस विश्वास के साथ आगे बढ़ रहे हैं। और मैं चाहूंगा कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के नाते और एक सजग भारतीय होने के नाते आप सब इस लक्ष्य की प्राप्ति में जुट जाएं और दूसरों को भी प्रेरित करें। साथियों, आज से जो सदस्यता अभियान शुरू हो रहा है उसके मूल में भी यही भावना है। दल के साथ दल के साथ साथ देश के दूत बनकर हमें काम करना है। सदस्यता अभियान को हम राष्ट्र की प्रगति के लिए विश्वास, दोस्ती और बंधुत्व का मजबूत सूत्र मानते हैं। दीनदयाल उपाध्याय जी का तो स्पष्ट विचार था कि कोई दल सिर्फ सत्ता के लिए इकट्ठा हुए कुछ लोगों का समूह नहीं होना चाहिए, बल्कि लोगों को एक दल के रूप में इसलिए साथ आना चाहिए ताकि राष्ट्र के प्रति अपने साझा विश्वास और विचारों का सदुपयोग हो सके। इसी भावना को सामने रखते हुए नए भारत के निर्माण के लिए हमें अधिक से अधिक विचारों को भाजपा की धारा के साथ जोड़ना है। और हमने देखा इसका जो मंत्र बनाया हुआ है, साथ आए देश बनाए। हमने ये नहीं कहा साथ आए सरकार बनाए। यही फर्क है औरों में और हमारे में। हमने कहा है साथ आए देश बनाए। सरकार तो एक व्यवस्था है जिसकी जरूरत है देश बनाने के लिए, इसलिए सरकार बनाए। साथियों, भारतीय जनता पार्टी, इसकी शक्ति सादगी और सदाचार की रही है। भारतीय परंपरा की ये चिरस्थायी मूल्य हमें विरासत में मिले। अटल जी, आडवाणी जी, जोशी जी सहित अनेक भारतीय जनता पार्टी को हर स्तर पर हमारी पुरानी पीढ़ियों ने नेतृत्व दिया है। हर व्यक्ति ने इन मूल्यों को अपने जीवन का हिस्सा बनाया है। सादगी और सदाचार भारतीय जनता पार्टी के सदस्यों के लिए, कार्यकर्ताओं के लिए मजबूरी नहीं बल्कि जरूरी है। देश स्वाभाविक रूप से हमसे ये अपेक्षा करता है। और इसलिए भाइयों, सदस्यता अभियान में जब जा रहे हैं तब सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय इस मंत्र को लेकर जीने वाले हम लोग समाज के हर वर्ग को भारतीय जनता पार्टी परिवार का हिस्सा बनाना है।
પ્રધાનમંત્રી નરેન્દ્ર મોદી હાલ સંસદીય વિસ્તાર તેમનો વારાણસી, વારાણસીમાં કાર્યકર્તાઓને સંબોધન કરી રહ્યા છે. આપને જણાવી દઈએ કે પ્રધાનમંત્રી હાલ વારાણસીના પ્રવાસે છે. તેમણે જે ભાજપનું અભિયાન છે તે ભાજપનું અભિયાન આગળ વધાર્યું છે. સાથે સાથે તેમણે સંબોધનમાં સૌર ઉર્જાની વાત કરી, મેક ઇન ઇન્ડિયાની વાત કરી અને આજે તેમણે કાશી વિસ્તારમાં ભાજપના મીડિયા પદાધિકારી સાથે પણ એક બેઠક કરી હતી. આ સિવાય મુખ્યમંત્રી યોગી આદિત્યનાથ પણ તેમની સાથે જોડાયા. વડાપ્રધાન એરપોર્ટ પર શાસ્ત્રીજીની મૂર્તિનું અનાવરણ પણ કર્યું હતું અને પ્રધાનમંત્રીનું પદ સંભાળ્યા પછી તેમની આ બીજી મુલાકાત છે કાશીની, વારાણસીની. અહીં તેમણે વૃક્ષારોપણ કાર્યક્રમમાં પણ ભાગ લીધો હતો. ગઈ વખતે જો વાત કરવામાં આવે તો સત્યાવીસમી મેના રોજ તેઓ કાશી પહોંચ્યા હતા અને પ્રધાનમંત્રીએ આ જગ્યાએ આભાર માન્યો હતો કાશીની જનતાનો ફરી એક વખત તેમને જીતાડવા બદલ. ત્યારે આજે બજેટ પર પણ વાત કરી છે પ્રધાનમંત્રીએ કાર્યકર્તાઓને સંબોધતા. સાથે તેમણે કહ્યું છે કે બ્લુ ઇકોનોમીની બજેટમાં ચર્ચા કરવામાં આવી છે. આ તમામ વાતો પર આજે પ્રધાનમંત્રી મોદીએ ભાર મૂક્યો છે. દરેક કાર્યકર્તાઓનું અભિવાદન પ્રધાનમંત્રીએ કર્યું છે. ડોક્ટર શ્યામાપ્રસાદ મુખર્જીને આદરપૂર્વક વંદન પણ કર્યા.
जिंदगियों से जुड़ी हुई होती है। भाइयों बहनों, एक कार्यकर्ता के तौर पर, भाजपा के सदस्य के नाते अपने आप को हमें कभी कम नहीं आंकना चाहिए। भाजपा का कार्यकर्ता कमाल कर सकता है। आज अगर हमें भी मिल रही है तो उसके पीछे कार्यकर्ताओं का खून पसीना ही होता है। जहां कभी हमारा आधार भी नहीं था, वहां भी संगठन को मजबूत करने के लिए हमारे कार्यकर्ता निरंतर लगे रहे। इसी का परिणाम है कि आज पूर्व, उत्तर पूर्व और दक्षिण भारत में भी सबसे बड़े दल के रूप में हम उभरे हैं। इसी निरंतरता को हमें बनाए रखना है और जहां हम अभी भी नहीं पहुंच पाए वहां पहुंचना है। भाइयों और बहनों, हमें अपने जीवन में एक और मंत्र कभी नहीं भूलना चाहिए कि हम देश के लिए काम कर रहे हैं और हमारा दल देश के लिए ज्यादा से ज्यादा उपयोगी हो, हमें उस दिशा में निरंतर काम करते रहना चाहिए। साथियों, ये मान्यता है कि काशी में किए गए पुण्य कभी क्षीण नहीं होते। हम सभी आश्वस्त हैं कि भाजपा परिवार इस नए सदस्यों को जोड़ने का अभियान भी बहुत नई शक्ति के रूप में, राष्ट्र शक्ति के रूप में परिवर्तित होगा, सफल होगा। संपूर्ण देश में भाजपा का ये विस्तार देश की विकास यात्रा की ओर तेज गति लाने में बहुत बड़ा सहायक होगा। मां गंगा की अविरल धारा की तरह भाजपा की विचारधारा भी रहती रहेगी, जन जन को जोड़ती रहेगी। इसी विश्वास के साथ आप सभी का बहुत बहुत अभिनंदन, बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत आभार।
તો બધાનો આભાર માનતી વખતે પ્રધાનમંત્રીએ તમામ કાર્યકર્તાઓનો, તમામ લોકોનો આભાર માન્યો હતો. મેક ઇન ઇન્ડિયા પર તેમણે આજે જોર આપ્યું છે. વૃક્ષારોપણના કાર્યક્રમમાં પણ હાજરી આપી હતી. મુખ્યમંત્રી યોગી આદિત્યનાથ તેમની સાથે રહ્યા હતા. કિસાનો માટે દાલ ભરવામાં આવી હોવાની પણ વાત કરી. બજેટની પણ તેમણે આજે ચર્ચા કરી છે. સૌર ઉર્જા અને વીજળીના વાહનોને કારણે ખર્ચ ઘટશે તે પણ વાત કરી છે. કેટલાક લોકો ભારતીયના સામર્થ્ય પર શંકા કરે છે. પ્રધાનમંત્રી મોદીએ આજે પોતાના સંબોધનમાં તમામ વાતો કરી છે. સદસ્યતા અભિયાનની આજથી શરૂઆત કરી છે. ભારત પાંચ ટ્રિલિયન ડોલર ઇકોનોમી બનશે તે એક લક્ષ્યાંક છે. આ માત્ર સરકારનું સરકારનું જ નહીં, દરેક ભારતીયનું લક્ષ્યાંક હોવાનું પ્રધાનમંત્રી કહ્યું. સાથે જ કહ્યું, મુશ્કેલીઓનો પહાડ છે સામે અને મુશ્કેલીઓનો પહાડ જરૂરથી તૂટશે અને જરૂરથી તેને ઓવરકમ ઓવરકમ કરવામાં આવશે. તે પહાડ પર ચડીને પ્રચંડ જીત પણ મળશે તે પણ વાત તેમણે કરી. બજેટમાં દસ વર્ષનું વિઝન મૂકવામાં આવ્યું હોવાનું એ પણ વાત કરી. પ્રધાનમંત્રીએ નાણામંત્રી નિર્મલા સીતારામણે જે ગઈકાલે બજેટ ખાતાવહી જેને નામ આપવામાં આવ્યું છે આ વખતે તે રજૂ કર્યું છે, તેના વિશે પણ આજે આ વાત કરી છે. પ્રધાનમંત્રી મોદી આજે વારાણસીના પ્રવાસે છે. વારાણસીમાં સદસ્યતા અભિયાન ભાજપે અભિયાન આજથી શરૂઆત કર્યું છે અને પ્રધાનમંત્રીએ અભિયાનની શરૂઆત કરાવી છે અને આ અભિયાનની શરૂઆતમાં તેમણે કાર્યકર્તાઓને સંબોધન કર્યું, કાર્યકર્તાઓ સાથે વાતચીત કરી. આ પહેલા તેમણે શાસ્ત્રીજીની, લાલબહાદુર શાસ્ત્રીની મૂર્તિનું અનાવરણ કર્યું અને વૃક્ષારોપણના કાર્યક્રમમાં પણ હાજરી આપી હતી. પાંચ મિલિયન ડોલર, પાંચ ટ્રિલિયન ડોલર ઇકોનોમીની એક ભારતની અર્થવ્યવસ્થા બને તેનું લક્ષ્ય રાખ્યું છે અને પ્રધાનમંત્રી અને સાથે તેમણે કહ્યું છે કે આ પ્રધાનમંત્રીએ કે આ પાંચ ટ્રિલિયન ડોલરની ઇકોનોમી માત્ર સરકારનું જ નહીં, દરેક ભારતીયનું લક્ષ્ય છે. પાણીનો બગાડ દેશની સૌથી મોટી સમસ્યા હોવાનું પ્રધાનમંત્રી કહ્યું છે અને આ પાણીના બગાડને રોકવો જરૂરી છે. આપને જણાવી દઈએ કે પ્રધાનમંત્રીએ જ્યારે આ બીજો કાર્યકાળ શરૂ કર્યો છે પ્રધાનમંત્રી મોદીએ, ત્યારે જળ શક્તિ પર, જળ સંચય પર ખાસ ધ્યાન આપવાનું શરૂ કર્યું છે. જળ શક્તિ મંત્રાલય પણ શરૂ કરવામાં આવ્યું છે અને આ અભિયાન પણ પાણીને લઈને શરૂ કરવામાં આવ્યું છે, જેનામાં કેટલાય સેલિબ્રિટીઝ, કેટલાય લોકોને જોડવામાં આવ્યા છે. ત્યારે પાણીને લઈને આજે પ્રધાનમંત્રી મોદીએ ફરી એક વખત ભાર મૂક્યો અને કહ્યું, પાણીનો બગાડ રોકવો એટલો જ જરૂરી છે. તો આજે વારાણસીના પ્રવાસ પર પ્રધાનમંત્રી નરેન્દ્ર મોદી બીજી વખત પ્રધાનમંત્રી પદની શપથ લીધા બાદ તેમનો આ પહેલો પ્રવાસ છે, પરંતુ પ્રધાનમંત્રી તરીકે જ્યારે ડિક્લેર થયા તેના પછીનો આ બીજો પ્રવાસ છે. લાલબહાદુર શાસ્ત્રીની પ્રતિમાનું તેમણે અનાવરણ પણ કર્યું. સાથે જ પ્રધાનમંત્રી મોદીએ કાશીથી ભાજપની સદસ્યતા અભિયાનની શરૂઆત કરી.
પ્રધાનમંત્રી મોદીએ કહ્યું કે પહેલી વખત લોકસભા ચૂંટણી જીત્યા એ સમયે દેશમાં દાળની કમી હતી, અનાજની કમી હતી, પરંતુ તે બાદ ખેડૂતોનું ઉત્પાદન એટલું વધારાયું કે લોકોના ઘર ભરાઈ ગયા. આ તમામ વાતો કરી, સાથે જ કહ્યું કે જે સવાલ ઉઠાવે છે જે લોકો એ નિરાશાવાદી છે. નિરાશાવાદી જે માનસિકતા હોય છે તેના પર પણ પ્રધાનમંત્રીએ આજે વાત કરી અને તેના વિશે ઉદાહરણો પણ તેમણે આપ્યું. તેમણે જે કહ્યું કે સરકારને લઈને જે નિરાશા વ્યક્ત કરવામાં આવે છે, જે સવાલ ઉઠાવવામાં આવે છે તે નિરાશાવાદી જે વિચારધારા છે તેનું પ્રતીક છે. પાણી રિસાયકલ કરવા પર કામ કરવાની પણ વાત કરી. દેશના દરેક ઘરને પાણી મળવું જોઈએ એ જ સપનું હોવાની વાત કરી. તો પ્રધાનમંત્રી મોદી આજે વારાણસીના પ્રવાસે અને વારાણસીના પ્રવાસમાં તેમણે ભાજપનું.